चुनौती ये है कि बड़ा पैसा बनाना है तो बड़ा पैसा बनाने के लिए अगर हम मान लीजिए तीन साल का लक्ष्य रखते हैं और इस तीन वर्षों में अगर हम लर्निंग भी लेते जाते हैं तो ऐसी कंपनियां हम आपके समक्ष लेके आए हैं जो दो सेक्टर हैं, दोनों चलने वाले हैं। बेहतरीन कंपनी, हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए भी मान लीजिए पाँच वर्ष, सात वर्ष, दस वर्ष, इतने समय के लिए भी अच्छी कंपनियां हैं, मजबूत कंपनियां हैं, ठोस कंपनियां हैं। और आज हम माइक्रो कैप या बहुत स्मॉल कैप कंपनी नहीं बता रहे हैं जिनकी मार्केट कैप बहुत छोटी होती है, उनमें उतना ही ज़्यादा जोखिम या रिस्क होता है पैसा आधा हो जाने का। वो किसी और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। जो लोग बहुत ही जुझारू किस्म के लोग हैं, जोखिम लेने वाले लोग हैं, उनके लिए किसी और दिन हम स्मॉल कैप पर चर्चा करेंगे। आज जो हम कंपनियां बता रहे हैं, आठ कंपनियां, चार कंपनियां हैं केमिकल Stocks की और चार कंपनियां हैं IT softwares की। मुझे ऐसा लगता है कि तीन वर्षों का अगर हम लक्ष्य रखते हैं, 2023 चल रहा है, 24, 25, 26, ऑलमोस्ट देखा जाए तो 23 चला गया है, 2024 आने वाला है। तो इन तीन वर्षों में मुझे लगता है कि अगर आपका सौ रुपया, एग्जाम्पल के लिए बता रहे हैं, तीन सौ रुपया भी हो गया, आप समझिए कि आप मार्केट से पैसा बना लेते हैं और बना चुके हैं। तो चलिए समय नष्ट ना करते हुए हम आपको ये आठ कंपनियां फटाफट आपके समक्ष रखेंगे। साथ ही दोस्तों, कोई भी निर्णय लेने से पहले ख़रीदने की या बेचने की, तो आप अपने सेबी द्वारा पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से मशवरा लेने के पश्चात ही निर्णय लें। ये वीडियो मात्र शिक्षा के उद्देश्य से हम बना रहे हैं। पहला जो IT software की कंपनी हम लेके आए हैं, टाटा एलेक्सी नंबर वन, यहाँ पे 7,345 के प्राइस पे है। आप देखेंगे हाई जो था 52 वीक 9,270 का और लो जो गया था 5,700 के आसपास। तो अभी दोनों के मध्य में ये ट्रेड हो रहा है। तीन सालों के लिए अगर इन कंपनी में लक्ष्य रखते हैं तो अच्छा रिटर्न आपको बना के मिलेगा, क्योंकि पिछले एक साल में देखते हैं तो यहाँ पे 19% के आसपास का नुकसान हो रहा है। हालांकि छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया है तो छः महीने में काफ़ी तेज़ी हुई, यहाँ 20% के आसपास के रिटर्न बढ़िया मिल रहे हैं। 46,000 करोड़ की मार्केट कैपिटल है, एक लार्ज कैप की कंपनी है, लेकिन उतनी भी बड़ी लार्ज कैप की कंपनी नहीं है कि कई गुना ना हो सके, जैसे कि इन्फोसिस या टीसीएस हो गई या और भी बड़ी कंपनियां हैं, लेकिन उनसे बहुत छोटी है। तो इस वजह से इसमें काफ़ी पोटेंशियल है, ग्रोथ भी है, 10 की फेस वैल्यू भी है, स्टॉक प्राइस इसलिए अभी बड़ा है, अभी स्प्लिट भी नहीं हुआ है। पी रेशियो इसका 60 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू 21 का, डिविडेंड भी पे करता है 0.82% इस प्राइस के हिसाब से यील्ड निकल के आ रहा है और डिलीवरी भी ठीक ठाक दिख रही है।
दूसरा जो स्टॉक है उसका नाम है कोफोर्ज। कोफोर्ज देखते हैं पाँच हज़ार चार सौ इकतालीस रुपये की प्राइस पे निकल के आ रहा है। हालांकि अभी हाल ही के दिनों में काफ़ी तेज़ी देखी गई इस स्टॉक में, जबकि हम पहले से काफ़ी बताते आ रहे हैं। तो क्या होता है, हमारा बताना काम है, किस प्राइस पे कौन लेता है, कितने समय के लिए लेता है, ये मैटर करता है। तो हाई लो आप देखेंगे, लो था साल का बत्तीस सौ, हाई जा चुका है फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड और हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। तो कभी भी इसमें गिरावट भी हो सकती है, तो उसमें चिंतित ना हुआ करें। अगर आप तीन साल का लक्ष्य रख रहे हैं तो ये कंपनी आपको अच्छा पैसा बना के दे सकती है। एक साल में जो रिटर्न दिखाई दे रहे हैं फिफ्टी टू परसेंट से ज़्यादा के, छः महीने पहले भी जिन्होंने निवेश किया उनको भी करीब सत्ताईस परसेंट के आसपास के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। बत्तीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल है, ये भी लार्ज कैप की कंपनी है। दस की फेस वैल्यू इस स्टॉक की भी है, अभी स्प्लिट होना बाकी है। और डिविडेंड इस प्राइस के हिसाब से देखते हैं तो one point two one percent yield निकल के आ रहा है, इतना रिटर्न इस प्राइस के हिसाब से मिल रहा है साल का। पी रेशियो 43 का, प्राइस टू बुक वैल्यू 10.79 का। तो ये रहा दूसरा स्टॉक। तीसरी कंपनी है Happiest Minds Technology. Happiest Minds भी IT software की अगर देखें 2020 की लिस्टेड कंपनी है। इस पे हम वीडियो तब से बना रहे हैं जब ये लिस्ट हुआ था, आईपीओ के समय भी हमने अपडेट किया था। तो 166 वाला 300 के आसपास लिस्ट हुआ, फिर काफ़ी तेज़ी देखी गई, फिर गिरावट भी आई। इस तरीके से हाई जो बनाया डेढ़ हज़ार के करीब पहुंच चुका लाइफ टाइम हाई, और अभी दस सौ बानवे यानी कि 1100 के आसपास हाई दिख रहा है। लो जो था गया सात सौ तिरसठ का और अभी हाई के आसपास, मतलब साल के हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन लाइफ टाइम हाई के आसपास से काफ़ी करेक्ट है। एक साल में कोई रिटर्न नहीं है, जबकि नुकसान ही हो रहा जिन्होंने निवेश किया होगा करीब साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको हालांकि फिक्स डिपॉजिट वाले रिटर्न यहाँ पे मिल रहे हैं। 58 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रहा है, प्राइस टू बुक वैल्यू 16.59 का और तेरह हज़ार आठ सौ सैंतीस करोड़ की मार्केट कैपिटल है। डिविडेंड यील्ड निकल के आ रहा है पॉइंट फाइव सिक्स यानी एक परसेंट मान के चलिए, दो की फेस वैल्यू है। और हमें ऐसा लगता है कि ये भी तीन वर्षों में अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि एक लंबी रेस के बाद थोड़ा सा लोग कंसोलिडेट करते हैं, रुकते हैं, तो ये कंपनी भी वैसे ही प्रतीत हो रही है। तो तीसरी कंपनी ये रही हैप्पीएस्ट माइंड्स, जो कि तीन वर्षों का जिनका लक्ष्य है। चौथा जो स्टॉक है अगर देखें के पी I T technologies. अच्छा, जो कंपनियां हम बता रहे हैं इन सब के बारे में जो व्यवसाय है, किस कंपनी का कितना ज़्यादा किस सेक्टर या किस इंडस्ट्री में फोकस है, क्योंकि जैसे कि सारी मोस्टली कंपनियां अगर देखा जाए सोल्यूशंस प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि मोबिलिटी इंडस्ट्रीज़ हो गई या फिर बैंकिंग, एनबीएफसी, कंज्यूमर, ये सारी कंपनियों इंडस्ट्रीज़ में जो है अपनी सर्विसेज देती हैं। तो हालांकि ये काफ़ी तेज़ी से देखिए ग्रोथ किया, के पी I T ने अच्छे रिटर्न बना के दिए। एक साल में 106 परसेंट के रिटर्न, छः महीने पहले भी जिन्होंने निवेश किया उनको भी 40 परसेंट के आसपास के बढ़िया रिटर्न। तो 1160 की प्राइस से अगर देखा जाए तो अपने हाई के पास यानी 1200 का 52 वीक हाई है, और जो पिछले साल रेट था 500 साढ़े पाँच सौ के आसपास, तो अभी हाई के पास ट्रेड हो रहा है। 73 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे इसको ज़्यादा बाजार ने वैल्यू दी, इसलिए इतनी और कंपनियों के मुकाबले देखा जाए तो काफ़ी एक्सपेंसिव लग रहा है। 19.21 का जो है पीबी रेशियो है और 31,000 करोड़ से ज़्यादा की मार्केट कैपिटल, 10 की फेस वैल्यू इस स्टॉक के भी है, अभी स्प्लिट नहीं हुआ है। तो तीन वर्षों में मुझे लगता है कि इसमें भी काफ़ी अच्छी खासी गुंजाइश है। मैं तो कहता हूं कि तीन वर्ष अगर आप होल्ड करते हैं और अगर आपको 200% रिटर्न भी मिल जाते हैं तो आपने share bazaar का दिल जीत लिया, आपने जग जीत लिया। आप इतना मान के चलिए, बेहतरीन कंपनियां हैं, ये कोई छोटी मोटी कंपनियां नहीं है जो रातों रात खिसक जाएं। अब आ जाते हैं केमिकल Stocks में। केमिकल का आप देख रहे हैं पिछले एक डेढ़ साल से जैसे IT industry के हालात थे थोड़े सुधरे हैं, अब केमिकल के भी थोड़े नज़र आ रहे हैं। लेकिन हमने एक डिटेल्स में वीडियो बनाया था किन किन कारणों की वजह से केमिकल सेक्टर जो है ट्रबल में था। लेकिन ऐसा नहीं है केमिकल जो है किसी इंडस्ट्री में प्रयोग होना बंद हो जाएगा। हम खाने पीने, कपड़े पहनने से लेकर गाड़ी पे बैठने से लेकर घर में जाने से लेकर पेंट से लेकर कोई भी ऐसा प्रोडक्ट नहीं जिसमें किसी न किसी प्रकार का जो है केमिकल ना हो। हर जगह पे रसायन है, ऑर्गेनिक केमिकल हो, इनऑर्गेनिक केमिकल हो, चाहे फिनाइल हो, चाहे सैनिटाइज़र हो, चाहे कोई भी कलर, डाइस, पिगमेंट, कोई भी केमिकल हो, तो ऐसी कंपनियां जो है बनाती हैं और इनकी डिमांड बनी रहेगी भविष्य में भी। 2208 के आसपास इसका स्टॉक प्राइस चल रहा है। दीपक नाइट्राइट जो कि एक शानदार कंपनी है, काफ़ी सुस्ता लिया इसने अगर देखा जाए, जिस हिसाब से Multibagger रिटर्न बनाया इसने, उसके बाद ये थोड़ा सा विश्राम भी कर रही है। लाइफ टाइम हाई तो अलग ही है, बट 52 वीक अगर हम देखते हैं तो साढ़े तेईस सौ के आसपास दिखाई दे रहा है, जो कि अपने हाई के आसपास, यानी कि भागा ही नहीं एक साल में, और 1730 तक लो जा चुका है 52 वीक रेंज में। एक साल में रिटर्न अगर देखें तकनीकी रूप से तो साढ़े ग्यारह परसेंट, अगर छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको तेईस परसेंट के आसपास रिटर्न मिल रहे हैं। 40 की पी रेशियो पे है, प्राइस टू बुक वैल्यू 7.37 का, तीस हज़ार करोड़ की इसकी भी मार्केट कैपिटल है, दो की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, डिविडेंड भी पे करता है। दूसरा जो केमिकल का स्टॉक हमें जो अच्छा लगता है और काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट्स भी हैं अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में और काफ़ी अच्छा खासा एक्सपोर्ट भी है, विदेशों में इनकी जो है सब्सिडरीज़ हैं, इनके वेयर हाउसेज हैं, तो वहाँ से जो अपना कामकाज भी करते हैं। फाइन ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्रीज़ चार हज़ार सात सौ इक्यानवे रुपये के आसपास है, जबकि हाई देखेंगे तिहत्तर सौ अट्ठाईस का है साल का, तो काफ़ी करेक्ट हो चुका है, चार हज़ार चालीस के आसपास का लो, यानी कि एक साल में जो भी रिटर्न थे यहाँ पे लॉस में दिखने लगे साढ़े बाईस परसेंट के आसपास। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया हालांकि उनको फ्लैट रिटर्न मिल रहे हैं सेविंग अकाउंट्स बैंक वाले। 26 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर ट्रेड हो रहा है, प्राइस टू बुक वैल्यू 9.53 का।
और चौदह हज़ार करोड़ के आसपास, यानी पंद्रह हज़ार करोड़ में कह सकते हैं मार्केट कैपिटल है। पाँच की फेस वैल्यू 2018 की लिस्टेड कंपनी है, अभी ये भी स्प्लिट नहीं हुई। डिविडेंड यील्ड भी देखिए निकल के आ रहा पॉइंट वन नाइन, जो कि मामूली सा पे करते हैं। तीसरी कंपनी है आर्केन केमिकल इंडस्ट्रीज। आर्केन का अगर देखते हैं नवंबर 2022 में लिस्ट हुई, दो की फेस वैल्यू के साथ 7,900 यानी 8,000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है। साढ़े छः सौ रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है जब ये वीडियो बन रहा है। ये 31 अगस्त को 2022, 2023 और हाई जो देखते हैं साढ़े सात सौ के आसपास, 731 का, लो 440 का, 20 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे प्राइस टू बुक वैल्यू 5.63 का। अब आर्केन केमिकल का अगर देखा जाए सबसे वैल्यूएशन में यही सस्ती नजर आ रही है। दरअसल ये मैरीन प्रोडक्ट्स जो आप सी यानी समंदर से डिराइव होके जो प्रोडक्ट्स बनाती है, तो इस वजह से देखा जाए तो प्रोडक्ट बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा इनका जो है फंडामेंटल जो टेक्निकली डेटा होता है वो भी अच्छा है। समस्या इसमें थोड़ी सी एक बात की है कि समंदर से रिलेटेड जो केमिकल ये बनाते हैं, अच्छा खासा चाइना में भी इनका एक्सपोर्ट है। तो होता क्या है कि मान लीजिए कोई बड़ी सुनामी आ गई, गुजरात में जैसा कि आया था, तो इस कंपनी पे काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ता है, कामकाज कुछ दिनों के लिए ठप हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें भी ध्यान देनी होती, लेकिन अभी थोड़ा सा मामला शांत होता नजर आ रहा है। एक साल में जो रिटर्न देख रहे हैं 43% के आसपास, छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी सेविंग बैंक वाले रिटर्न मिल रहे हैं। अगला जो स्टॉक है अल्काइल अमाइन केमिकल्स लिमिटेड, ढाई हज़ार के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है, जबकि अगर देखा जाए तो अपने हाई से बहुत कम हो चुका है। नॉट ये हाई, लाइफ टाइम वाला हाई कुछ और ही है। तो इकतीस सौ निन्यानवे से अगर देखते हैं 52 वीक हाई रहा, 2500 के आसपास ट्रेड हो रहा है। लो था साढ़े इक्कीस सौ के आसपास, तो काफ़ी तेज़ी भी देखी गई। एक साल में यहाँ पे साढ़े पंद्रह परसेंट का नुकसान जिन्होंने निवेश किया, छः महीने में हालांकि जिन्होंने निवेश किया उनको फ्लैट रिटर्न मिल रहे हैं। 65 की पी रेशियो के आसपास, पीबी रेशियो है 10.96 का, दो की फेस वैल्यू तेरह हज़ार करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है और डिविडेंड भी मामूली सा पे करता है। तो ये जो आठ Stocks हमने आपको बताए, चार IT के, चार केमिकल के, इसमें आप अपना स्वाध्याय कीजिए, उसके पश्चात इन Stocks को अपने पोर्टफोलियो में आप जगह दे सकते हैं, लेकिन आपका अपना निर्णय होगा। कोई भी इन कंपनियों से रिलेटेड आपके पास सुझाव हो, विचार हो, रखना चाहते हैं तो कमेंट्स में आप रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.